नमस्कार, India News देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। अतीक की बेगम शाइस्ता का अब तक पता नहीं है। वो ना तो पति के जनाजे में आई, ना ही बेटे के। अतीक की मौत के बाद कयास यही लगाए जा रहे थे कि वो उसके जनाजे में तो शामिल होगी ही, पुलिस ने उसे पकड़ने की पूरी तैयारी भी कर ली थी, लेकिन बेवफा शाइस्ता नहीं आई। अब माफिया Atique Ahmed और उसके भाई अशरफ की हत्या के 40 दिन पूरे हो चुके हैं। आज अतीक और अशरफ का चालीसवां है। इस्लाम धर्म की रवायत के मुताबिक चालीसवीं के दिन परिवार के सदस्य और दूसरे करीबी मृतक की कब्र पर फूल चढ़ाते हैं और फातिहा पढ़ते हैं। मरहूम यानी मृतक के घर पर धार्मिक पाठ का आयोजन किया जाता है। गरीबों और मिस्कीनों को खाना खिलाया जाता है, भंडारा किया जाता है, साथ ही दान भी किया जाता है। अतीक और अशरफ के परिवार के ज्यादातर सदस्य या तो जेल में हैं या फिर गिरफ्तारी से बचने के लिए फरार चल रहे हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आज चालीसवें के दिन अतीक और अशरफ की कब्र पर कोई फूल चढ़ाने जाएगा या फिर नहीं। हालांकि यह आशंका जताई जा रही है कि अतीक की बीवी शाइस्ता और अशरफ की पत्नी जैनब गुरुवार को चकिया आ सकती हैं। शाइस्ता और जैनब के चकिया आने की आशंका के बीच पुलिस और एसटीएफ अलर्ट है। जानकारी के मुताबिक पुलिस सादे कपड़ों में चप्पे चप्पे पर तैनात है। शाइस्ता और जैनब के चकिया आने की आशंका के बीच पुलिस और एसटीएफ अलर्ट है। जानकारी के मुताबिक पुलिस सादे कपड़ों में चप्पे चप्पे पर तैनात है ताकि जैसे ही शाइस्ता आए उसे पकड़ लिया जाए। दोनों के चकिया आने के दावों के बीच Prayagraj पुलिस ने एक ओर जहां सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं, तो वहीं महिला पुलिसकर्मियों को बड़ी संख्या में तैनात किया गया है। दोनों ही उमेश पाल की हत्या के बाद से फरार हैं। बीते 15 अप्रैल को जब अतीक और अशरफ की पुलिस कस्टडी में हत्या हुई तो उसके बाद माना जा रहा था कि शाइस्ता और जैनब अपने पतियों को आखिरी बार देखने के लिए कसारी मसारी कब्रिस्तान तक जा सकती हैं, जिसके मद्देनजर बड़ी संख्या में फोर्स तैनात की गई थी। हालांकि उस वक्त भी वो दोनों नहीं आई थी। 15 अप्रैल को Prayagraj के काल्विन हॉस्पिटल में अतीक और अशरफ की हत्या पुलिस कस्टडी में हुई थी। वारदात में शामिल 3 शूटर मौके से ही गिरफ्तार हुए थे। खैर, जिस तरह से आज पुलिस की तैनाती हुई है उससे लग रहा है कि अगर शाइस्ता आई तो वो गिरफ्तार जरूर हो जाएगी, लेकिन शाइस्ता बहुत शातिर भी है। आगे शाइस्ता को कब गिरफ्तार किया जाएगा आपको बताएंगे। बने रहिए India News के साथ। धन्यवाद।